तो इस वक्त आ रही है एक बड़ी खबर छत्तीसगढ़ से। ये खबर है kanker से, जहां पर एक बड़ी मुठभेड़ में 12 नक्सली मारे गए हैं। ये मुठभेड़ हुई है छत्तीसगढ़-महाराष्ट्र बॉर्डर पर और देवेंद्र फडणवीस ने इक्यावन लाख के इनाम की घोषणा की है। ये मुठभेड़ सुबह 10 बजे से चल रही थी। मुठभेड़ में दो जवान भी घायल हुए हैं। ये बड़ी ब्रेकिंग खबर है कि kanker से इस वक्त की बड़ी खबर आई है। मुठभेड़ में बारह नक्सली मुठभेड़ में बारह नक्सली ढेर हो गए हैं और ये Chhattisgarh-Maharashtra बॉर्डर पर मुठभेड़ हुई थी और सुबह 10 बजे से लगातार मुठभेड़ चल रही थी। इस मुठभेड़ में ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ छत्तीसगढ़ से जुड़ गए हैं रवि मिरी। तो आइए चलते हैं रवि मिरी के पास। रवि, बताइए इस पूरे मामले में क्या अपडेट है? बहुत बड़ी मुठभेड़ की खबर है जिसमें 12 नक्सली मारे गए हैं।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ बॉर्डर जहां झार खासकर kanker जिला जुड़ता है, उसी इलाके में मुठभेड़ हुआ है और इस मुठभेड़ में 12 नक्सलियों को ढेर किया गया है। जवानों को एक बहुत बड़ी सफलता आज मिली है। आज दिन भर तक रुक रुक कर ये मुठभेड़ लगातार चल रहा था और इस वक्त जो बड़ी जानकारी ये सामने निकल कर आई कि 12 नक्सलियों के शव बरामद कर लिए गए हैं। और इसी खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी मृगेंद्र पांडे जी भी जुड़े हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे, समझेंगे ये मुठभेड़ आज दिन भर से चला है, बहुत बड़ी सफलता इसको माना जा रहा है, कैसे हुआ था ये?
देखिए, छत्तीसगढ़ का जो बॉर्डर लगा है मोहला मानपुर और kanker, उसके जस्ट अपोजिट जो है गढ़चिरौली जिला है, वहां पर ये मुठभेड़ हुई है। सुबह से ही चल रही थी, लगातार चल रही थी, एक दो एक दो जवानों को। लेकिन ये बताया जा रहा है महाराष्ट्र पुलिस की तरफ से कि आ, उनको इन्फॉर्मेशन मिली थी, उसके बाद Maharashtra anti Naxal operation wing के की टीम वहां गई और ये बड़ी सफलता है। देर शाम अभी कुछ देर पहले ये आया कि बारह नक्सली मारे गए। जी।
ये एक और अपडेट आया कि दो जवान घायल हुए हैं, घायल जवानों को एयरलिफ्ट करके गढ़चिरौली भेजा गया है जिनको बेहतर इलाज वहां मिल सके। इसके अलावा मृगेंद्र, एक चीज हम देख रहे हैं कि बहुत।
चलिए रवि, रवि और अब चलते हैं बस्तर, जहां पे हैं हमारे साथ संजय ठाकुर जगदलपुर में। संजय, क्या खबर है इस पूरे मामले में, क्या अपडेट है?
देखिए, ये पूरा जो ऑपरेशन है इसमें C-60 जवान शामिल थे। C-60 जो है ये महाराष्ट्र की स्पेशल फोर्स है जिसे नक्सलियों के खिलाफ गठित किया गया था। ये फोर्स काफी इफेक्टिव रही इस इलाके में और आज भी यही देखने को मिला। ये जो वडोली का इलाका है, ये इलाका नक्सलियों का बहुत मजबूत गढ़ था। यहाँ नक्सली कैंप लगाकर यहाँ बैठे हुए थे, जिस दौरान C-60 के जवानों ने यहाँ स्ट्राइक किया है और यहाँ एक बड़े encounter के बाद जो जानकारी मिली है कि 12 नक्सली मारे गए हैं, उनके शव बरामद कर लिए गए हैं। सबसे खास बात यह है कि 3 ए के फोर्टी सेवन बंदूक मिली है, 2 इंसास राइफल मिली है। तो ये बंदूकें बताती है, ये बंदूकों का आकार बताता है कि मुठभेड़ कितनी बड़ी है और इसमें कितने बड़े नक्सली मारे गए हैं। एक अंतराम नाम का बड़ा नक्सली कमांडर मारा गया है जिसे एरिया कमेटी का कमांडर कहा जा रहा है। हालांकि अभी जवान, क्योंकि अंधेरा हो चुका है, जवानों के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि वापस इन नक्सलियों के शव को लेकर सुरक्षित जगह पर पहुंचना। ऐसे में जब जवान सुरक्षित जगह पर पहुंच जाएंगे, इसके बाद ये तय होगा कि कौन से नक्सली से मारे गए हैं उनकी शिनाख्ती के बाद। लेकिन जिस तरह की बंदूकें मिली है, तीन ए के फोर्टी सेवन बंदूकों का मिलना, ब्रिजेश सर, हम लंबे समय से नक्सल इलाके में रिपोर्टिंग कर रहे हैं, हम ये जानते हैं कि इन बड़ी बंदूकों का मतलब है कि इस मुठभेड़ में बहुत बड़े कैडर के नक्सली मारे गए हैं।
बिल्कुल
तो ये बात बहुत साफ है कि तीन ए के फोर्टी सेवन बंदूक, दो इंसास बंदूक, एक कार्बाइन, एक एस एल आर का मिलना, ये नक्सल संगठन के लिए बहुत बड़ी चोट है।
बिल्कुल बहुत बड़ी सफलता है। किस तरीके से नक्सलियों को मारा गया। मगर एक बड़ी बात जो देखने में आ रही है कि जो छत्तीसगढ़ सरकार और महाराष्ट्र सरकार जो कॉम्बिनेशन है जिसके चलते इतनी बड़ी सफलता मिली है, तो रवि हम जानना चाहेंगे कि जो नक्सली नीति है जिस पर पिछले कुछ, कुछ दिनों में, पिछले कुछ महीनों में ही सौ से ज़्यादा नक्सली मारे गए हैं, तो क्या ये नीति की क्या व्यापकता है और क्या तीखापन है जिसके चलते लगातार अटैक हो रहे हैं और उन अटैक्स में नक्सली लगातार मारे जा रहे हैं। अभी तक छत्तीसगढ़ सीमा के अंदर मारे जा रहे थे, मगर ये नक्सली महाराष्ट्र सीमा में मारे गए हैं। क्या क्या कॉम्बिनेशन रहा दोनों राज्य सरकारों के बीच का और क्या है नक्सली नीति?
देखिए, राज्य में बीजेपी की सरकार बनने के बाद से ही एक ऑपरेशन शुरू किया गया था नक्सलवाद को खत्म करने का, जो कि पिछले पाँच छः महीनों से लगातार जारी है और अब तक सौ से ज़्यादा नक्सलियों को मारा मार गिराया गया है। तो समझ लीजिए इसमें बड़े बड़े नक्सली हैं जिन पर दस दस लाख बीस बीस लाख रुपए के इनाम भी रखे गए थे। और एक और ऑप्शन जो सरकार ने शुरू किया है, पहले तो नक्सलियों को मारने का प्लान है जो आतंक मचा रहे हैं, और उसके बाद दूसरा प्लान ये है कि जो नक्सल संगठन से जुड़े हुए लोग हैं उनको मुख्य धारा में वापस लाना। तो मुख्य धारा में वापस लाने के लिए पुनर्वास नीति बनाया जा रहा है। इस पर राज्य सरकार लगातार सुझाव ले रही है। पुनर्वास नीति को समझने के लिए हमारे साथ ब्यूरो चीफ मृगेंद्र पांडे जी, उनसे समझते हैं ये पुनर्वास नीति क्या है।
देखिए, राज्य सरकार की पूरी कोशिश है, क्योंकि आप देखिए केंद्र और राज्य में भाजपा की सरकार है और भाजपा का पूरा फोकस नक्सलवाद को खत्म करने पर है। पुनर्वास नीति में ये है कि अभी गूगल फॉर्म दिया है राज्य सरकार की तरफ से, गृह विभाग की तरफ से गूगल फॉर्म दिया गया है, उसमें सुझाव मांगे जा रहे हैं।
हाँ।
इसके साथ साथ जो पिछली पुनर्वास नीति थी जिसमें आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों को घर दिया जाता था, जमीन दी जाती थी, रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जाते थे, उन चीज़ों को और बढ़ाने की बात सामने आ रही है।
ठीक है, लगा ठीक है।
जी
आने वाले दिनों में इन चीज़ों को और बढ़ाया जा सकता है।
इसका आंकड़ा भी देखने को मिला कि 400 से ज़्यादा नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया, बहुत सारे नक्सली गिरफ्तार हुए। तो ये जो आंकड़ा लगातार ब्रजेश जी देखने को मिल रहा है, तो ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि सरकार का जो एग्रेसिव मोड है नक्सलवाद को खत्म करने का, उसी दिशा पे लगातार काम कर रहे हैं।
नहीं बिल्कुल, ये तो समझ में, बिल्कुल रवि, ये तो समझ में आ रहा है कि सरकार एक तरफ से अटैक कर रही है, दूसरी तरफ से उनको सुझाव भी दे रही है कि मुख्य धारा में शामिल हो, जो मुख्य धारा में शामिल नहीं हो रहे उन पर हमले हो रहे हैं, उन पर मुठभेड़ हो रही है और निश्चित ही एक बड़ी सफलता हासिल हुई है।
जी।
आप तीनों लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत।